ये है टाइटन का smart two and Fastrack reflex play plus. और आज इन दोनों वॉचेज में जो Always On Display feature हैं कैसे कॉन्फ़िगर करना है वो जान लेते हैं। सबसे पहले हम टाइटन पे जाते हैं। टाइटन की वॉच को हम यहाँ से ऑन करके सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में इसके डिस्प्ले में जाएंगे। यहाँ पे एओडी क्लॉक है। एओडी क्लॉक में डिजिटल को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। डिजिटल को सिलेक्ट करने के बाद हम इसकी वेट करते हैं। उतनी देर में मैं आपको फास्ट ट्रैक का दिखा देता हूँ। तो फास्ट ट्रैक में हमें सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में यहाँ पे आपको Always On Display आ रहा होगा। यहाँ पे आपको डिजिटल क्लॉक कर देना है, यहाँ पे येस कर देना है। तो ये हुआ Always On Display features Fastrack and Titan का। तो ये देखिए टाइटन पे हमें डिजिटल की जो लुक आ रही है वो कैसी आ रही है वो आपके सामने ही है। अभी कुछ ही पलों में फास्ट ट्रैक पे भी आ गई। फास्ट ट्रैक पे जो डिफरेंट से लुक दी हुई है, क्योंकि फास्ट ट्रैक एक स्पोर्ट्स लुक में आता है, तो इसकी जो आपको डिस्प्ले आएगी तो थोड़ी स्पोर्ट्स स्पोर्टी आएगी। टाइटन में बिल्कुल सिंपल से आ रहा है, यहाँ पे डिज़ाइनर है। अब हम इन दोनों में एनालॉग क्लॉक लगा के देख लेते हैं। सेटिंग्स में जाएंगे, डिस्प्ले में। अब आपने देखा इसमें आपको डिस्प्ले के अंदर जाके एओडी क्लॉक देखने को मिल रहा है और फास्ट ट्रैक में चेंजेस कर दी हुई है, वहाँ पे Always On Display आ रहा है। फीचर सेम ही है, बस आपको इसकी सेटिंग्स में थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल रहा है। सेटिंग्स में जाना है, यहाँ पे always on display, analogue clock, yes, बाहर आ जाइए, thank you. तो ये देखिए वॉल क्लॉक की जो आपको लुक आ रही है बिल्कुल डिफरेंट आ रही है। यहाँ पे आपको चार पॉइंट देखने को मिल रहे हैं। अब यही आप यहाँ पे फास्ट ट्रैक में देखें तो फास्ट ट्रैक में सिर्फ वॉल क्लॉक आ रहा है, उनमें पॉइंट्स कोई नहीं है। बहुत ही अच्छी लुक है दोनों में। दोनों की जो Always On Display features बिल्कुल परफेक्टली वर्क करता है। Thank you very much.